Hello everyone, welcome to India Jobs Hub. So friends, vacancies एक बार फिर से रिलीज कर दी गई हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर आप देख सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है यहाँ पर रहने वाली हैं एक सौ बासठ, यानी कि वन सिक्सटी टू वैकेंसीज यहाँ पर जो है रहने वाली हैं। पोस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं किस पोस्ट के लिए यहाँ पे बोला गया है। तो पोस्ट है यहाँ पर आप देख सकते हैं staff nurse, नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, बम्पर भर्तियाँ यहाँ पर रिलीज कर दी गई हैं। फ्रेंड्स, ऑल इंडिया नोटिफिकेशन यानी ऑल इंडिया कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया वैकेंसीज यहाँ पर रहेंगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इस नोटिफिकेशन के बारे में पूरी डिटेल से जानेंगे। पूरी नोटिफिकेशन को हम इस वीडियो में कवर करेंगे कि नोटिफिकेशन कहाँ से रिलीज़ की गई है, नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर आप देख ही रहे हैं, पोस्ट क्या है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या रहेगी, सैलरी क्या रहेगी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, अप्लाई कैसे करना है, इन सब की जानकारी आपको इस एक वीडियो में यहाँ पर एक साथ मिलने वाली है। और इसकी लास्ट डेट क्या है, अप्लाई कब से होगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को क्लिक ज़रूर करें, जिससे हमारे द्वारा अपलोड किए गए किसी भी प्रकार की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं हम इस नोटिफिकेशन की तरफ और पूरी नोटिफिकेशन को यहाँ पर हम देखते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ पर आप देख लें कि नोटिफिकेशन कहाँ से जारी की गई है। तो नोटिफिकेशन इस बार जो है आप देख सकते हैं government medical college and hospital Chandigarh से यहाँ पर जारी की गई, यानी कि ये जो है GMCH Chandigarh से यहाँ पर वैकेंसी यहाँ पर इस बार रिलीज़ की गई हैं। GMCH Chandigarh की वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई हैं। ऊपर आप देख सकते हैं department of medical education and research Chandigarh administration की तरफ से यहाँ पर वैकेंसी रिलीज़ की गई है। पब्लिक अपॉइंटमेंट नोटिस यहाँ पर आप देख सकते हैं हेडिंग। अब यहाँ पर सबसे ऊपर दिया ही गया है कि last date for receipt of online application. तो यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हैं कि ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका रहने वाला है। ऑनलाइन एप्लीकेशन यहाँ पर होगा। लास्ट डेट आप यहाँ पे देख सकते हैं सत्ताईस बारह दो हज़ार इक्कीस बोल दी गई। सत्ताईस बारह दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पर आप जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं बोला जा रहा है कि online application are invited for filling up the following group C post of staff nurse in government medical college and hospital sector thirty two Chandigarh on temporary basis but likely to continue. तो यहाँ पर जो है बोला जा रहा है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन आप लोगों से मांगा जा रहा है ग्रुप सी की पोस्ट की, जो staff nurse की जो पोस्ट है नर्सिंग ऑफिसर की, उसके लिए government medical college and hospital Chandigarh में आपसे आवेदन आमंत्रित किए जा रहे हैं। टेम्प्रेरी बेसिस है, लेकिन यहाँ पर आगे कंटिन्यू किए जाने की संभावना पूरी पूरी है, बट लाइकली टू कंटिन्यू यहाँ पर लिख दिया गया है। नंबर ऑफ वैकेंसीज यहाँ पर आप देख सकते हैं दी गई हैं। You are में सिक्सटी फोर वैकेंसीज हैं, एस सी में ट्वेंटी हैं, ओ बी सी में थर्टी वन है, ई डब्ल्यू एस में सिक्सटीन है, P H P W D में दो है, ओ एल में एक्स सर्विसमैन में यू आर में दो हैं, एस सी में पाँच हैं और एक्स सर्विसमैन में जो है ओबीसी की पंद्रह सीटें। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ बासठ वैकेंसीज हैं, यानी कि वन सिक्सटी टू वैकेंसीज यहाँ पर जो है जारी कर दी गई हैं। तो बड़ी भर्ती यहाँ पर आ चुकी है। और यहाँ पर मैंने जैसा कि आपको पहले बताया कि ऑल इंडिया कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, तो किसी भी स्टेट का कोई भी कैंडिडेट हो वो यहाँ पर अप्लाई कर सकता है। अप्लाई कैसे करना है इसके लिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि then the candidates willing the apply on should visit at G M C H website. तो यहाँ पे जी एम सी एच की वेबसाइट दे दी गई, G M C H dot G O V dot in. तो यहाँ से जाके आपको अप्लाई करना है। ये हम अभी आपको आगे वीडियो में दिखाएंगे, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाकर आपको ये नोटिफिकेशन और अप्लाई कैसे करना है इन सब की जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर इसके नीचे आप देख सकते हैं सेम वही चीज़ दी है, यहाँ पर पूरी डिटेल भी आपको मिल जाएगी। पब्लिक अपॉइंटमेंट नोटिस में आप देख सकते हैं स्टार्ट डेट आप सबमिशन ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो पंद्रह ग्यारह से यहाँ पे फॉर्म जो है स्टार्ट हो चुका है। पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस से ये फॉर्म यहाँ पर स्टार्ट हो चुका था। इसकी जो लास्ट डेट है सबमिशन की वो सत्ताईस बारह आप देख रहे हैं, सत्ताईस बारह तक आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और जो फीस सबमिट करने की लास्ट डेट है वो तीस बारह दो हज़ार इक्कीस है। तो अभी तक अभी जो है सत्ताईस बारह तक आपके पास जो है चांस है, सत्ताईस बारह तक आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी स्टेट के कैंडिडेट हों यहाँ पर सत्ताईस बारह तक आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर वैकेंसी की डिटेल एक बार फिर से यहाँ पे देख, जैसा कि ऊपर आप देख ही चुके हैं कितनी कितनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे सैलरी का भी कंफर्मेशन हो जाएगा। Staff nurse consolidated pay rupees उनतीस हज़ार दो सौ on the basis of seven C P C. Seven C P C के अनुसार उनतीस हज़ार दो सौ रुपये यहाँ पर आपकी सैलरी मिलने मिलने वाली है। तो काफ़ी अच्छी सैलरी भी यहाँ पर रहने वाली है। अब बात कर लें एसेंशियल क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आप देख सकते हैं लिखा गया है कि diploma in general nursing and midwifery from recognised board university. तो यहाँ पर आपके पास जी एन एम का डिप्लोमा होना चाहिए, या फिर लिखा है और B S C nursing और equivalent from recognised board university and institution. तो आपके पास बी एस सी नर्सिंग की डिग्री है तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। साथ में अगर पी बी बी एस सी के कैंडिडेट्स हैं तो भी आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि नेक्स्ट पॉइंट जो बोला जा रहा है registered as nurse and midwife the state nursing council. तो आपका स्टेट नर्सिंग काउंसिल में जो है रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। आप किसी भी स्टेट से हो, चाहे यूपी से हो, चाहे हरियाणा से हो, चाहे चंडीगढ़ पंजाब से हो, चाहे उत्तराखंड से हो, चाहे आप केरला से हो, चाहे तमिलनाडु से हो, किसी भी स्टेट के हो, बिहार से हो, एमपी से हो, सब लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ICT course essential required, ICT course essential आपका रिक्वायर्ड है, जिसमें कि आप देख सकते हैं दिया गया the candidates will submit the certificate of ICT course on computer course eighty hours. तो कंप्यूटर कोर्स आपके पास होना चाहिए आईसीटी स्किल्स के अंतर्गत, या फिर रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट से आईएसओ सर्टिफाइड होना चाहिए। ये जो है इंस्टीट्यूट कंप्यूटर यानी कि कंप्यूटर का आपके पास जो है होना चाहिए नॉलेज। अब यहाँ पे आप फिर डोएक से हो, आपका डोएक से आपने कंप्यूटर का डिप्लोमा हो, या फिर निलिट से दिया गया कि आप निलिट से भी कर सकते हैं डिप्लोमा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड जो है आपके पास कोई ना कोई एक सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं बात कर लें जो है इसके एज और फीस की। तो सबसे पहले यहाँ पे फ़ीस की बात करें, जो एप्लीकेशन फ़ीस की बात कर लें तो एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पर आप देख सकते हैं दी गई है। शेड्यूल्ड कास्ट के लिए पाँच सौ, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब वगैरह जो भी है, और उसके जनरल कैटेगरी ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए एक हज़ार रुपये यहाँ पर, और पीएच कैंडिडेट्स और जो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स हैं उनके लिए किसी प्रकार की कोई फीस नहीं रखी गई है। एज लिमिट यहाँ पे देख लें तो एज लिमिट अट्ठारह से सैंतीस साल रखी गई है। एज रिलैक्सेशन जो है एससी में पाँच साल, ओबीसी में तीन साल का दिया जाएगा। तो यहाँ पर एज रिलैक्सेशन भी दे दिया गया है, फीस भी दे दी गई है कितनी है, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहेगा, इसके लिए आप यहाँ पे नोटिफिकेशन रीड कर सकते हैं। इसमें आपको एक बार डेट फिर से कंफर्म कर दें कि पंद्रह ग्यारह से यहाँ फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, सत्ताईस बारह तक आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। अब हम आपको पुनः इसके लिए जो इसकी नोटिफिकेशन और इन सब की जो जानकारी है, कैसे फॉर्म फिल होना है, इसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको लेकर चलते हैं। उससे पहले यहाँ पर हम आपको सिलेक्शन क्राइटेरिया दिखा दें। यहाँ पर सिलेक्शन क्राइटेरिया भी दिया है कि staffnurse की पोस्ट के लिए सिलेक्शन क्राइटेरिया है। तो पार्ट वन में आपका टेस्ट होगा, रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट में आपको जो है आपके जो सत्तर सब क्वेश्चन होंगे, सत्तर मार्क्स जो होंगे वो रिटन टेस्ट के होंगे और तीस मार्क आपके जो हैं प्रैक्टिकल प्रैक्टिकल असेसमेंट टाइप के क्वेश्चन होंगे उससे होंगे। तो टोटल हंड्रेड मार्क्स का आपका यहाँ पर जो है रहेगा। हंड्रेड मार्क्स में आपका जो है जनरल कैटेगरी के लिए और इंक्लूडिंग एक्सएम और ईडब्ल्यूएस के लिए fifty percent, P H P W D candidate के लिए जो है पैंतालीस परसेंट और एस सी कैटेगरी के लिए यहाँ पर चालीस परसेंट क्वालिफाइंग रखी गई है। अब हम आपको लेकर चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ। यहाँ पर एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि जो रॉन्ग आंसर के लिए पॉइंट टू फाइव जो है आपकी निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पर रहने वाली है। आप देख सकते हैं further negative marking for each wrong answer is fixed of zero point two five point five marks, यानी कि पच्चीस पॉइंट टू फाइव मार्क्स जो है आपका, यानी कि एक बटे चार आपकी यहाँ पर निगेटिव मार्किंग भी रहेगी। आप चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं government medical college and hospital Chandigarh के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुका हूँ, जिसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आप देख सकते हैं G M C H G O dot G O V dot in. तो फ्रेंड्स इसको स्क्रॉल डाउन, इस पर जो लॉगिन करेंगे इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आ रहा है ये वाला जॉब्स एंड ट्रेनिंग। तो यहाँ पर व्यू मोड पर क्लिक करेंगे आप। व्यू मोड पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जॉब्स एंड ट्रेनिंग्स का ऑप्शन ओपन हो गया है, कॉलम ओपन हो गया है। यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर जो दिया गया है ये फोर्थ नंबर का जो कॉलम दिया गया है आप देख सकते हैं ये वाला, इसमें लिखा गया है online application are invited filling up the group C post. तो यहाँ से इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ से इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे दो चीज़ें दी गई, जॉब डॉक्यूमेंट और पब्लिक नोटिस। तो यहाँ पे जॉब डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी और इसमें जाके आपको ऑनलाइन फॉर्म आपको मिल जाएगा। यहाँ पे लिखा भी गया online application form the filling up group C post. तो यहाँ से आप अपना नोटिफिकेशन देखना चाहते हो तो नोटिफिकेशन यहाँ से आप देख सकते हैं। ये देखिए सेम वही नोटिफिकेशन। और इस फिर से हम ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, फिर यहाँ से अगर हम सेकंड वाले देखें पब्लिक नोटिस पे तो इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आप ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए लिंक दे दिया गया। यहाँ पे प्लीज़ क्लिक here पे क्लिक कर देंगे। आप क्रोम क्रोम में या जिसमें भी सिस्टम पे कर रहे हैं तो ये नहीं आएगा। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको जो है आवेदन करना है।
तो यहाँ पर आपको आवेदन करने के लिए लिंक मिल जाएगा। यहाँ पर आपको चाहे नीचे देख लें ऑनलाइन फॉर्म लिखा हुआ है और ऊपर भी एक जगह पे ये लिखा हुआ मिलेगा। ऊपर यहाँ पे आप जो थ्री लाइन्स देख रहे हैं इस पर आप क्लिक करेंगे तो साइड में इधर देख सकते हैं यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म लिख के आएगा। तो यहाँ पे आप ऑनलाइन फॉर्म पे क्लिक कर देंगे तो आपके पास ऑनलाइन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो आप, आपको सारा प्रोसेस इसमें फिल करना पड़ेगा, नेम वगैरह सारी चीज़ें आप यहाँ पे फिल करके आपको फीस सबमिट करके जो है आप फाइनल प्रिंट कर सकते हैं। इस तरह से यहाँ पे आप फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन आपको कवर कर दी गई है। नोटिफिकेशन कहाँ से मिलेगी इसकी जानकारी मिल गई आपको, अप्लीकेशन फ़ीस क्या है इसकी जानकारी मिल गई, वैकेंसीज कितनी है इसकी जानकारी, पोस्ट क्या है इसकी जानकारी भी दे दी गई, नंबर ऑफ वैकेंसीज क्या रहे हैं इसकी भी जानकारी हो गई, एज क्या रहेगी, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या रहेगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरा जाएगा, इन सब की जानकारी आपको यहाँ पर मिल चुकी है। तो वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।